स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता हमारे प्यारे कारे करता हाइदरबाद तेलेंगाना की जनता प्रेस के हमारे मित्रों भाईयों और बहनों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत कुछ समय पहले हमने ये भारत जोड़ो यात्रा कन्या कुमारी से शुरू की ये केरला से निकली टमिलनाडू, करनाटक, आंदरा, तेलेंगाना और कश्मीर तक जाएगी हर प्रदेश इस यात्रा को अपनी शक्ती अपना प्यार दे रहा है प्रदीर राष्टन लो ये यात्रा सम्दर मंगा प्रजलू वर शक्ती वरी प्रेमा वरी अभिवारं चुपिस्तु नारू छे साथ घंटे चलने के बाद कोई थकान नहीं होती आप किसी भी यात्री से पूछलो सब के सब बताएंगे कि शाम हो जाती है बीस पच्चिस किलोमेटर चल लेते हैं ठकान किसी को नहीं होती क्यों कि आपने इस यात्रा को अपनी शक्ती थी अपना प्यार दिया और हम सब की मदद की पच्च पन दिन हो गए ऐसा लग रहा है कि आज सुबह हमने शुरू की यात्रा का लक्ष देश में जो नफरत हिंसा फेलाई जा रही है उसके खिलाफ खड़ा होने का है पुरे देश में बीजेपी और आरेसस ने नफरत और हिंसा फेलाने की कोशिश की है मगर इनका सच्चा लक्ष देश में डर फलाने का है यह चाते हैं कि हिंदुस्तान की जनता दर जाए हिंदुस्तान का किसान डर जाए हिंदुस्तान का मजदूर हिंदुस्तान का वर्कर पब्लिक सेक्टर में जो काम करता है वो डर जाए हिंदुस्तान का युवाद डर जाए और फिर इस डर का फाइदा उठाकर वो पूरा का पूरा हिंदुस्तान अपने चुन हुए मित्रों के हवाले कर दे आज मैने भारत डाइनामिक्स हिंदुस्तान के लिए मिसाइल्स बनाता है जो मिसाइल्स देश की रक्षा के लिए प्रहुक किया जाते है आकाश मिसाइल है पृत्वी है अगनी है आकाश पृत्वी अगनी अनेक मिसाइल्स हूँ यह सब भारत डाइनामिक्स लिमिटेड बनाती है बहल को आप सब जानते हूँ मुझे जादा कहने की ज़रूरत नहीं मगर जब मैंने इनके एंप्लोईस से बात की इनके दिल में सरकार ने भाई डाल रखा है इनको डरा रखा है कैसे डराया हम बहल को बारत डाइनामिक्स को प्राइवेटाइज कर देंगे यतलो बाई बटिन रू बहल, बीडियल, एंप्लोईस की यतलो बाई बटिन रू आज समस्तर नी प्राइवेटी करना जेस्ते हूँ ज़रूर आज हर पबलिक सेक्टर कंपनी के एंप्लोईस के मैनेजमेंट के दिल में इनको ने डर बेठा रखा है प्रती प्रभुत्वरंगे समस्ता मैनेजमेंट रू एंप्लोईस लो प्राइवेटी करना जेस्ते हूँ ज़रूर बाई पटी और एंप्लोईस अंदर नी बाई पटी हुनना रू बीचेल हो, हल, हल हो, बायरत डाइनामिक्स हो इनके सब एंप्लोईस जो हैं, मैनेजमेंट है, इनके दिल में डर है भाईयों और बहनों, ये जो पबलिक सेक्टर युनिट्स हैं, ये हिंदुस्तान की पुँझी है ये पब्लिक सेक्टेर यूनिट्स हूँ बारत देशमयों का मूला दनों प्रजला मूला दनों वी दी और ये बीजेपी के लोग भारत की पुझी अपने मित्रों को देना चाहते हैं बीजेपी वाडलू देशमयों का प्रजलों का दना नी आसती नहीं वड़ा प्राइवेट मित्र लकी व्यापरवेत लकी फंचुमेट दल्च कुणना रू बीजेएल की मदद नहीं करेंगे उसको सपोर्ट नहीं देंगे भारत डाइनामिक्स ची मदद नहीं करेंगे सपोर्ट नहीं देंगे और फिर इनको अपने मित्रों के हवाले करेंगे यह जो पब्लिक सेक्टर युनिट्स है यह दो-तीन उद्योग पतियों के युनिट्स नहीं है यह हिंदुस्तान के युनिट्स है यह आपके युनिट्स है और मैं पब्लिक सेक्टर के हर इंप्लोई को कहना चाता हूँ मैनेजमेंट को कहना चाता हूँ आपको डरने की कोई सरुवत नहीं है कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ कड़ी है लड़ जाएंगे प्राइवेटाइज नहीं होने देंगे करो देखो कॉंग्रेस पार्टी का मी को हामी सुनाओ प्राइवेटी करने चेयन यहूँ वीडिन हमनी यहूँ जेपी हामी सुनाओ इनके दो-तीन मित्र हैं हिंदुस्तान के एरपॉर्ट हिंदुस्तान के पॉर्ट एरलाइन और बोलो और बोलो और क्या एल आई सी और बोलो टेलेकॉम और बोलो पॉरी जनता जानती हिंदुस्तान में क्या हो रहा है अच्छा आपने एक बात नहीं बोली जो भारत माता की बात करते हैं यह लोग आपने यह जो तीन किसान बिल नरेंद्र मोधीजी लाए इसके बारे मैं आपने नहीं बोला यह सीधा किसानों के जेब से चोरी करने के बिल थे क्या हुआ किसान खड़े हो गए बिल रद करने पड़े मेरा कहना है आपको ढरने की कोई ज़रुवत नहीं है हिंदुस्तान में किसे को नहीं ढरना चाहिए इन लोगों से यह कुछ नहीं कर सकते तो ना पब्लिक सेक्टर को डरना है ना किसान को डरना है ना मजदूर को डरना है ना युवा को डरना है युवाओं से मिलो मैं दूसरा उधारन देता हूं डर का युवाओं से मिलो मैं अब 55 दिन में हजारों युवाओं से मिला हूं पहला सवाल मैं पूछता हूँ क्या पढ़ाई की कहते हैं कोई कहता है एंजिनियर एंजिनियरिंग की कोई कहता है मैंने सौफ़वेर एंजिनियरिंग की कोई कहता है मैं आईएस की त्यारी कर रहा हूँ कोई कहता है एंबीबीएस किया अलग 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 लोग यूनिवर्सिटी गए स्कूल गए कॉलिज गए उनके माता पिता ने मेहनत की मजदूरी की कहीं से पैसा निकाला और उनकी शिक्षा में डाला और इस सड़क पे जिससे भी मैं बात करता हूँ जो भी यूवाज से मैं बात करता हूँ दूसरा सवाल मेरा होता है कि भाया आपने एंजिनियरिंग की आपने सॉफ्ट्वेर एंजिनियरिंग सीखी भाई आज करते क्या हो जो भाई जो भी यात्र लो चाला मंदी चाला मंदी युवकुल अनी कल्सुनानू जो इंजिनियरिंग चेसने वाड़्लू इंजिनियरिंग चेसी इपड़ मिर एंचेसनारू अननी युवकुल नडूर जरूथ्टुनदी जो एंजिनेरिंग की है सबसे पहले कहता है एंजिनेर तो नहीं बना फिर मैं पूचता हूँ नहीं बताओ क्या करते हो आदे लोग कहते हैं बेरोजगार है उसके बाद आदे कहते हैं या मैं ओला चलाता हूँ उबर चलाता हूँ काफी ने मुझे कहा हम मजदूरी करते हैं मोदी जी ने कहा था पकोड़े बनाओ मोदी जेनरो इंजिनेरिंग चदू कोनी पकोड़ा तैर्जे मुट रहरू पकोड़े बनाने वाला मुझे एक नहीं मिला पकोड़ा तैर्जे से वर्ला के वरोप पर लेदू ये है हालत हिंदुस्तान की युवाउं की सबको डरा रखा है सारे के सारे सोचते हैं कि उनको रोजगार नहीं मिल सकता ये हालत क्यों हुई इटले एंदु का हिंदी नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान और तेलंगाना की जोर रीड की हट्टी है उसको तोड़ दिया नरेंद्र मोदी बारत देश वुँ तेलंगाना रास्टेव का वेन्नु मुकरी इरक्वटिंडू कैसे तोड़ा नोट बंदी करके जी एस्टी करके और कोविट के समय जो छोटे बिजनेस वाले हैं मजदूर हैं, किसान हैं स्मॉल और मीडियम बिजनेस चलाने वाले हैं उनकी मदद ना करके बाई और भेनो हिंदुस्तान को रोजगार कौन देता है अकलू चलेलू अनलू तमुलू बारत देश मलो उद्ध्योगार यवरिस्तरू मैं लिस्त, मैं लिस्त बता देता हूँ आपको सरकार दे सकती है प्रभुत्व ही वोचू पब्लिक सेक्टर में मिल सकता है प्रभुत्व रंगे समसल ही वोचू और जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री होती है जो सोटी दुकाने होती है चोटे बिजनस होते है मिडल साइज बिजनस होते है वो देते है और फिर बड़े-बड़े मैनुफैक्चिनिंग करने वाले इंडस्ट्री लिस्त देते है और कंस्ट्रक्शन में रोजगार बनता है तो नरेंद्र मोदी ने क्या किया सबसे पहले जो स्मॉल मीडियम इंडस्ट्री है जो भी अपारी है किसान है उनको दो जटके मारे देश को कहा मैं काले धन के खिलाब लड़ रहा हूं और नोट बंदी लागू कर दी नोट बंदी ने हिंदुस्तान के सब छोटे मिडल साइज बिजनिसेज को खतम कर दिया बरबाद कर दिया उसके बाद जो बचे थे उनको गलत GST लागू करके नरेंद्र मोधी जी ने खतम कर दिया नतीजा ये है कि आज जो स्मोल और मीडियम इंडेस्ट्री है जो लाकों करोणों लोगों को रोजगार देती थी आज वो किसी को रोजगार नहीं दे सकती जिनना मध्यतरा परिश्ण मलू मरे चाला मंदी की उपादी कलपी इसतु उणडे खोटला मंदी की पड़ियवर की उपादी कलपी जड़न देता हूँ निन दार लो उनना उधार नमिक जपतानू नोट बंदी और GST से पहले बेल्लारी में तक्रीबन 4 लाख लोग रोजगार पाते थे जीन्स की इंडरस्ट्री से जीन्स मैनुफैक्ट्रिंग का सेंटर था बेल्लारी चोटी चोटी फैक्ट्रियों में जीन्स बंती थी चिन चिनन प्रेश् psychologically में लो चिन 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 फैक्ट्री लो जीन्स उत्पत आउत्यों डे बटन कोह लगाता था जिपर कोह लगाता है जीन्स को दोते कोई और ते इस काम को चार लाक लोग करते थे नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी की गलत GST लागु दिख्की आज बेल्लारी में 40,000 लोग काम करते हैं साड़े तीन लाक लोग बेरोजगार होगे और ये हर डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है प्रती पटनों लो आईतों दी हैद्रबाद में हो रहा है ये हैं इंदुस्तान की हालत ये काम नरेंद्र मोधी जी कर रहे हैं यहाँ पे आपका दूसरा मोडल है इकड़ वो दूसरा मोडल हुँदी वो हर रोज उठते हैं चेक करते हैं नरेंद्र मोधी जी ने किया किया और नकल लगा लेते हैं प्रती रोजो नरेंद्र मोधी एज येस्ट्र नंजेपी इन जूसकोनी इन आटलें येस्ट्र अड़ू शाम को बेटते हैं और और कम्प्यूटर पे धरनी धरनी पोर्टल को खोलते हैं धरनी पोर्टल पे देखते हैं किसने जमीन बेची, किसने खरीदी धरनी पोर्टल में पहले नंबर पे उनका नाम है धरनी पोर्टल लो मोदेटी पे रू केस यार पे रूंदी फर्स नंबर मोदेटी स्थान लो केस यार रू नड़ू शाम को ये करते हैं सायंत्रमुण मल्लो सर्जूस तरू सुबह उठते हैं तो सिचाई के प्रोजेक्स देखते हैं कौनसे प्रोजेक्स को रिशेड्यूल करा जाएं बाई और बेनों ये दोनों पार्टियां ये दोनों नेता एक साथ काम करते हैं मैंने अपनी आँकों से देखा है पार्लेमेंट लो राइतु चट्टल पाई मत्तम प्रतिपक्षालू मोधी की वेतरेकन जेशते एक तरफ पुरा विपक्ष दूसरी तरफ नरेंद्र मोधी जी और टी रेस पूरा का पूरा समर्थन केसियार ने नरेंद्र मोधी जी को दिया हर बिल में वो उनकी मदद करते हैं लोग सबा राजे सबा में लोग सबा लो राजे सबा लो नरेंद्र मोधी की बीजेपी की टियारस एंपी लू केस यार प्रति बिल लो प्रति लोग सब्ताइव थी चत्र नरो मंदद्र अपन आव रूँ तो यात्रा का लक्ष ह mist ही भारत जोड़ो है यह यात्रों के लक्षों हो भारत देशानी कणवने ख़णवने भारत जोड़ो यात्रों के लक्षों हिंदूस्तान में जो डर फलाया गया उसको मिताने का है बेरोजगारी के खिलाब अवाज उठाने का है और आज जो महंगाई है जो बढ़ती जा रही है उसके खिलाब अवाज उठाने का है जेपी ने अपको आपको याद होगा पेले नरेंद्र मोधी जी जी कहते थे ग्यास सिलिंडर चार सो रुपए का हो गया आज कितने का है ग्यारा सो रुपए का है आज नरेंदर मोधी जी एक शब नहीं बोलते बीजल और पेट्रोल के दाम का असर हर हिंदुस्तानी को पढ़ता है हर बिजनस को पढ़ता है हर व्यापारी को पढ़ता है हर किसान को पढ़ता है यूपिये के समय पेट्रोल 65 रुपए का था हर बाशन में नरेंदर मोधी जी कहते थे 50 रुपए का पेट्रोल हो गया 50 रुपे का डीजल हो गया आप उड़ि याभा याभा इंदरुपए लुंटे प्रती सारी नरेंदर मोधी पेट्रोल डीजल तरा यावाई रुपाई लाइंदी यावाई रुपाई लाइंदी आटूंडे आज पेट्रोल का रेट क्या है? युदु पेट्रोल तरा अंता? सो रुपे डीजल का क्या रेट है? डीजल का क्या रेट है? डीजल रेट अंता? आपके चीफ मिनिस्टर महिंगाई की बात नहीं करते तो ये लाकों कोरोड रुपै जो आपके जेब में से निकाला जा रहा है ये जा कहा रहा है ये पैसा गायब तो नहीं हो रहा इसको जलाया तो नहीं जा रहा ये हवा में तो नहीं उड़ रहा ये कहा जा रहा है मैं आपको बताता हूँ ये आदा जा रहा है नरेंद्र मोदी जी के दो तीन मित्रों के जेब में आपके चीफ मिनिस्टर के पास इतने मित्र नहीं है तो पूरा-पूरा इनके परिवार में जा रहा है मुख्यमंत्री की मित्र लगा दू मुथ्टव कमिशन लगा सम्मू आयना खुटुम में सब्यों लगे बोतु नदी KCRCM की मित्र लेरू यह लंचा लू कमिशन लगा आयना फैमली मेंबर सु कुटुम में सब्यों लेके बोतु नदी और फिर बाकी पैसा बाकी पैसा MLA, MP को खरीडने में जा रहा है सरकारों को गिराने में जा रहा है हमारी सरकार मध्या प्रदेश में बनी वहाँ पे नरेंद्र मोधी जी BJP ने पैसा देकर सरकार को गिरा दिया मध्या प्रदेश में मध्या प्रदेश लो प्रजेलू मा प्रभुत्वानी एनकुंटे BJP पाईसाल तो मा एम्मेलेन कोनगोल जेसी प्रभुत्वानी पड़गो टेरू राजिस्तान में कोशिश की राजिस्तान लो प्रभुत्वानी प्रभुत्वानी प्रदेश में ये पैसा देकर लोगतंत्र को खतम करते हैं ये दोनों एकी काम करते हैं और इनकी विचार धारा भी एक है गरीब जन्ता से पैसा चीनो और चुनुवय लोगों को पैसा दो लोगों को डराओ और मीडिया को कंट्रोल करो प्रजलनी पाई बेट्टी मीडिया नी अनचिवेशी इस्टानुसारंगा मोधी केसी और प्रवर्तिस्तुनारू इसके खिलाब हमने भारत जोड़ो यात्रा शुरू किये दीन की वेतरे कंगा भारत जोड़ो यात्रा मोधल बेट्टिनमू और आपने इतना प्यार इतना समर्थन किया इसके लिए मैं दिल से आपको धन्यवाद करना चाहता हूँ और लाकों लोग हमारे साथ तलंगाना में चले मैं आप सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ दूर दूर से आकर चले इसके लिए धन्यवाद करना चाहता हूँ दूर अंबयन प्रांताल निंजोच्ची ना एमबड नडचिन वाड़की प्रत्यक धन्यवाद तेली जेस्टना नू आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन मी अंदर की धन्यवाद आलू जैहिन